हेलो, स्वागत है आपका AK classes jaipur channel पर। मेरा नाम है अजय कुमार। आज के इस वीडियो में हम संविधान की प्रस्तावना से जुड़े हुए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे, जो आपकी आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन कई बार एग्जाम्स में आ चुके हैं और हम वही क्वेश्चन कवर करेंगे जो पहले कभी आ चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो के लास्ट में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की आख्या प्रदान की गई? तो इसका आंसर होगा हमारा प्रस्तावना, ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? तो किस पर दिया था? प्रस्तावना पर। अगला क्वेश्चन है, धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है। तो धर्मनिरपेक्षता का क्या अर्थ है? राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना, मतलब कोई भी धर्म को पर्टिकुलर एक ही धर्म को स्वीकार नहीं करती। अगला क्वेश्चन है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता। तो इसका आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र होता है, तो गणतंत्र क्या होता है? तो इसका आंसर होगा राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से न हो, मतलब एक राजा, राजा का बेटा, फिर वो राजा बनेगा, तो ऐसे वंशानुगत रूप से ना हो, मतलब गणतंत्र मतलब लोगों द्वारा शासन हो, जनता द्वारा चुना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा कौन से दो शब्द जोड़े गए? तो समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष, ऑप्शन नंबर बी, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष, ये बयालीसवें संशोधन जो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था उसके द्वारा जोड़े गए। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? एक प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणराज्य, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है। तो भारत एक गणतंत्र है, इसका क्या अर्थ है? तो इसका आंसर होगा भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, मतलब वंशानुगत शासक नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो कौन सा शब्द नहीं है? तो लोक कल्याण, ये नहीं है। समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और प्रभुत्व संपन्न, ये संविधान की उद्देशिका में शामिल है, प्रस्तावना में है। अगला क्वेश्चन है, कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है, तो कल्याणकारी राज्य का क्या उद्देश्य है होना चाहिए कि कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंधन करना, कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंधन करना। अगला क्वेश्चन है, भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से माना जाता है क्योंकि, तो भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से माना जाता है तो इसका कारण क्या है? राज्य अध्यक्ष चुनाव होता है। तो मतलब राज्य अध्यक्ष का चुनाव होता है, जैसे अपने प्रधानमंत्री हैं इसका चुनाव होता है, मतलब अध्यक्ष चुना जाता है ना कि वंशानुगत होता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में कौन क्रम सही है? तो कौन सा क्रम हो जाएगा? तो सार्वभौम सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, जनवादी गणतंत्र, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है। तो संविधान की प्रस्तावना कहाँ से आरंभ होती है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, हम भारत के लोग शब्दों से। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता? तो कौन सी क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता? तो इसका आंसर होगा चीन की क्रांति का। जो संविधान की प्रस्तावना है इस पर चीन की क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता। अगला क्वेश्चन है, मूल भारतीय संविधान के अनुसार भारत एक कैसा देश है, किस प्रकार का है? तो इसका आंसर होगा प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य, ऑप्शन नंबर एक। अगला क्वेश्चन है, संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो कहाँ पर देख सकते हैं? तो प्रस्तावना में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी आगे व्याख्या की गई, तो कहाँ पर की गई है? तो मतलब भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है जिन आदर्श एवं उद्देश्यों की रूपरेखा उनकी आगे व्याख्या की गई है तो कहाँ पर? मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मूल कर्तव्यों में की गई है। कहाँ पर? ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, संविधान सभा में प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव में अभिव्यक्ति विचार को भारतीय संविधान के किस भाग में पूर्णतः शामिल किया गया है? तो कौन से भाग में पूर्णतः शामिल किया गया है? तो प्रस्तावना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन उद्देश्यों को भारतीय संविधान उद्घोषित नहीं करता? तो कौन से उद्देश्य हैं जिनको भारतीय संविधान उद्घोषित नहीं करता? तो इसका आंसर होगा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लेखित है? तो कौन सा नाम उल्लेखित है देश का? भारत और इंडिया। जो प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लेखित है? भारत और इंडिया, इंडिया, हिंदुस्तान नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान किसके द्वारा स्वीकृत है? तो भारतीय संविधान है वो भारत की जनता द्वारा स्वीकृत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? तो भारत की जो संप्रभुता है वो भारत की जनता में निहित है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया। तो भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया, तो कब अंगीकृत किया गया? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ। तो भारत का जो संविधान है वो पूर्ण रूप से छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत संविधान कब अंगीकार किया गया? तो भारतीय जो संविधान है कब अंगीकार किया गया? तो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तिथि को भारतीय संविधान लागू किया गया था? तो पूर्ण रूप से ये कब लागू किया गया था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया था पूर्ण रूप से भारतीय संविधान को। अगला क्वेश्चन है, संविधान की उद्देशिका मतलब प्रस्तावना का संशोधन कितनी बार किया गया है? तो संविधान की जो प्रस्तावना है उसका संशोधन सिर्फ एक बार किया गया है। कौन से संशोधन द्वारा? बयालीसवें संशोधन द्वारा। किस संशोधन? बयालीसवें। और ये कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन कब किया गया? तो कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना सभी भारतीय नागरिकों को निम्न में से कौन सा एक उपलब्ध कराने के लिए वायदा नहीं करती? तो किसकी वायदा नहीं करती? पूजा की समानता, पूजा की समानता। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की उद्देशिका में परिवर्तन किस संशोधन अधिनियम में किए गए थे? तो कौन सा संशोधन हुआ था? बयालीसवां। और कब हुआ था ये? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। तो इसका आंसर होगा option number C. Next question है हमारा, प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार प्रदान करता है कहलाता है। तो क्या कहलाता है? प्रजातंत्र। क्या कहलाता है? प्रजातंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष या पंथनिरपेक्ष एक ही होता है, शब्दों का किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो कौन से संशोधन हुआ था? एक ही संशोधन हुआ है प्रस्तावना में, तो वो है बयालीसवां संशोधन। किस संशोधन द्वारा? बयालीसवें संशोधन द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान लागू हुआ तो कब हुआ था पूर्ण रूप से लागू? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, option number A. Next question है, भारतीय संविधान के किस भाग में स्पष्ट रूप से घोषणा की गई है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है? तो किस भाग में की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा संविधान की प्रस्तावना में। कहाँ पर है? संविधान की प्रस्तावना में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का प्राधिकार स्रोत कौन है? प्राधिकार स्रोत कौन है? तो कौन हो जाएगा? भारत के लोग। कौन हो जाएगा? भारत के लोग। अब इससे भारत से जो संविधान की प्रस्तावना है इससे कुछ इंपॉर्टेंट बातें कर लेते हैं। तो संविधान सभा में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जो बाद में जाकर भारतीय संविधान की प्रस्तावना बना। संविधान सभा में इसको कब पारित किया गया था? बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित किया गया था। अगला है, भारतीय संविधान की किस भाग को संविधान की कुंजी तथा संविधान की आत्मा कहा गया? तो किस भाग को कहा गया संविधान की कुंजी और संविधान की आत्मा? प्रस्तावना को। किसको? प्रस्तावना को। अगला क्वेश्चन, अगला देखते हैं, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को किसने आत्मा के नाम से संबोधित किया था? तो आत्मा के नाम से डॉक्टर ठाकुर प्रसाद भार्गव ने संबोधित किया था। अगला देखते हैं कि भारतीय संविधान के किस भाग में इसके लागू होने की तिथि अर्थात छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास का उल्लेख किया गया? तो कब किया? प्रस्तावना में। किस भाग में? प्रस्तावना में। भारतीय संविधान के निर्माताओं के मन तथा आदर्शों की झलक कहाँ मिलती है? तो कहाँ पर मिलती है इनकी? प्रस्तावना में। नेक्स्ट, प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार प्रदान करता है क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? प्रजातंत्र कहलाता है। प्रस्तावना में उल्लेखित शब्दावली हम भारत के लोग, we the people, किस संविधान का अनुसरण करते हैं? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान का अनुसरण करते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट देखते हैं, तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय को कहाँ से लिया गया? तो ये कहाँ से लिए गए? उन्नीस सौ सत्रह की रूसी क्रांति से लिया गया। अगला, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में समाजवाद के अर्थ का स्पष्ट किया था? तो उन्नीस सौ पचपन के आवाड़ी अधिवेशन में समाजवाद का अर्थ स्पष्ट किया था। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के क्या उद्देश्य हैं? तो स्वतंत्रता, समानता और बंधुता, ये तीन उद्देश्य हैं। अगला क्वेश्चन है, संविधान में किस उपबंध की अस्पष्टता होने पर भारतीय न्यायालय किसका सहारा लेता है? तो प्रस्तावना का सहारा लेता है। क्या प्रस्तावना को न्यायालय में वैधानिक परिस्थिति प्राप्त है? नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय ने किस मामले में यह निर्णय लिए दिया कि संविधान की प्रस्तावना को न्यायालय में परिवर्तित नहीं किया जा सकता? तो यह है यूनिया यूनियन इंडिया बनाम मदन गोपाल वाद। उन्नीस सौ छप्पन में यूनियन इंडिया बनाम मदन गोपाल वाद हुआ था, उसमें सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया था। अगला देखते हैं, तो किसने समाजवाद का अर्थ स्पष्ट करते हुए कहा कि था कि हमारा उद्देश्य ऐसी योजना का निर्माण करना है जो समाज के समाजवादी संरचना पर आधारित हो, न कि समाजवाद पर। तो किसने? जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को केवल एक बार, जो कब किया, बयालीसवें संविधान संशोधन, और ये कब हुआ था, उन्नीस सौ छिहत्तर में द्वारा संशोधित किया। इस संशोधन द्वारा इसमें जोड़े गए शब्द कौन से थे? तो समाजवादी थे, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ये तीन शब्द जोड़े थे। किस मामले में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने पंथ निरपेक्षता को संविधान का आधारभूत ढांचा घोषित किया? तो कौन से मामले में किया था? बोम्मई बनाम भारत संघ, ये कब हुआ? उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान की प्रस्तावना में अनुच्छेद जो तीन सौ अड़सठ है के तहत संशोधन किया जा सकता है या नहीं, यह प्रश्न सबसे पहले किस मामले में उठा? तो यह केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में, तो उसमें यह प्रश्न उठा था। किसने संविधान को राजनीतिक व्यवस्था में शक्ति संबंधों की आत्मकथा कहा? तो हरमन फाइनर ने। किसने? हरमन फाइनर ने कहा था। किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने यह अभी निर्धारित किया कि प्रस्तावना संविधान का अंग है? तो ये किस मामले में किया था? केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य वाद उन्नीस सौ तिहत्तर में। नेक्स्ट देखते हैं। तो साथियों, I hope, आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और साथ ही कमेंट में इस क्वेश्चन का आंसर देना है कि निम्नलिखित में से वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था। मैं आशा करता हूं कि यदि आपने वीडियो ध्यान से देखा है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में ज़रूर देंगे। ओके साथियों, मिलते हैं एक नई क्लास के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।